नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी जो आपकी क्लासेस चल रही है वो rajasthan high court group D exam 2020 के लिए आपकी क्लासेस वो कंटिन्यू से चल रही है। तो आज आपकी ये क्लास है वो rajasthan high court group D exam 2020 के लिए आपकी हिंदी व्याकरण की क्लास है। और इसमें हम जो आपका rajasthan high court group D का आपका सिलेबस है, एग्जाम पैटर्न है, उसी के अकॉर्डिंग हम क्या क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपको बताना है कि स्टार्टिंग के आपके चार क्वेश्चन है वो आपके वर्तनी शुद्धि से संबंधित है, यानी आपको एक बोल्ड अक्षर दे रखा है गहरे अक्षरों में, उसको आपको क्या है शुद्ध करके बताना है कौन सा आएगा इसकी जगह। तो युधिष्ठिर सबसे बड़े पांडव थे, इसमें आपको युधिष्ठिर को आपको क्या करना है शुद्ध बताना है, इसका शुद्ध रूप क्या होगा। तो बताइए क्या आएगा चार ऑप्शन में से। इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी युधिष्ठिर आएगा, न कि युधिष्ठिर नहीं युधिष्ठिर होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि पांडवों में केवल अभिमन्यु ही चक्रव्यूह का भेदना जानता था। बताइए पांडवों में केवल अभिमन्यु ही चक्रव्यूह का भेदना जानता था। यहाँ पे आपको चक्रव्यूह है वो ब्लैक अक्षर में दे रखा है, इसको आपको बताना है कि इसकी जगह शुद्ध रूप क्या आएगा, इसका क्या आएगा इसका शुद्ध रूप। तो इसमें आपका शुद्ध रूप होगा आपका ऑप्शन नंबर डी वाला आएगा, चक्रव्यूह है, चक्रव्यूह है ऑप्शन नंबर डी वाला आएगा। ऑप्शन नंबर बी में भी देखो सेम दे रखा है, लेकिन यू के नीचे मात्रा आपकी उल्टी है इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। समय का दुरुपयोग किसी भी अवस्था में उचित नहीं कहा जा सकता। बताइए समय का दुरुपयोग प्रयोग किसी भी अवस्था में उचित नहीं कहा जा सकता। इसमें आपको दुरुपयोग की जगह बताना है कि कौन सा शब्द है वो सुटेबल होगा, यानी शुद्ध शब्द बताना वो कौन सा आएगा, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी वाला दुरुपयोग आएगा, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें दुरुपयोग ऑप्शन नंबर सी वाला। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि प्रेमचंद का साहित्य राष्ट्रीय चेतना का पूंजीभूत ज्योति स्तूप है। तो बताइए पूंजीभूत यहाँ पे क्या बोल्ड अक्षरों में दे रखा है, इसमें आपको बताना है क्या आएगा। प्रेमचंद का साहित्य राष्ट्रीय चेतना का पूंजीभूत ज्योति स्तूप है, तो इसमें कौन सा आएगा सही जवाब? शुद्ध रूप आएगा पूंजीभूत, ऑप्शन नंबर बी वाला आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है। बताइए व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन में से क्या आएगा?
तो व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? तो व्यर्थ में हुई है ई प्लस में ए की, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है, बताइए किसमें स्वर संधि है। चार ऑप्शन में से चार ऑप्शन आपको दे रखे, सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें। निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है? तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी रामायण। किसमें है? ऑप्शन नंबर बी आएगा रामायण में। नेक्स्ट क्या आपका, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि बताइए। निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपको दे रखे, सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से। व्यंजन संधि पूछी आपसे तो इसमें आएगा दिगंबर, ऑप्शन नंबर बी वाला बिल्कुल सही जवाब इसमें आपकी क्या है, व्यंजन संधि है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना कि निम्नलिखित में से किस शब्द में द्विगु समास है। निम्नलिखित शब्द में से किस शब्द में आपको बताना है कि द्विगु समास है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए से जो बताइए क्या आएगा इसमें, किसमें है? पसेरी में, ऑप्शन नंबर बी आएगा आपका। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? प्रतिदिन, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जब प्रथम पद संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तो कौन सा समास होगा बताइए। ये मैंने आपको पिछले क्लास में बताया भी था कि जब प्रथम शब्द है वो संख्यावाची हो और दूसरा शब्द संज्ञा हो तो उसमें कौन सा होता है समास बताना आपको। कौन सा आएगा इसमें? द्विगु आएगा इसमें। जैसे कि शताब्दी हो गया, पंचवटी हो गया, नवरत्न हो गया, तो ये क्या आपके द्विगु समास के उदाहरण होते हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि उसने तुणीर से अपना आखिरी बाण निकाला और शत्रु सेना पर छोड़ दिया। तो आपको दे रखा है ये बोल्ड अक्षर, इसका आपको पर्यायवाची शब्द बताना है। आगे के तीनों क्वेश्चन में आपको पर्यायवाची शब्द बताने हैं। बताइए तुणीर का पर्यायवाची कौन सा है इनमें से? चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? तुणीर का पर्यायवाची बताना आपको, तो इसमें आएगा निसंग, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। श्री राम ने हनुमान जी को दूत बनाकर सीता जी के पास भेजा। श्री राम ने हनुमान जी को दूत बनाकर सीता जी के पास भेजा। बताइए क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो दूत का आपको बताना है पर्यायवाची क्या आएगा इसमें। दूत का पर्यायवाची बताइए क्या आ जाएगा इसमें। चार ऑप्शन आपको दे के सही जवाब बताना आपको क्या आएगा इसमें। तो दूत का आएगा आपका क्या आएगा? दूत का आएगा इसमें सही जवाब वो होगा आपका ऑप्शन नंबर इसमें ऑप्शन नंबर ए पायक आएगा, इसमें दूध का आएगा पायक। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। तरणी तनुज तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, इसमें आपको बताना है तरुवर का, तरुवर का आपको बताना है पर्यायवाची क्या आएगा इसमें चार ऑप्शन में से। तरुवर का आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी विपट। क्या आएगा इसमें? विपट आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि नेताजी ने यह आश्वासन दिया कि गांव में बिजली की समस्या को शीघ्र हल करवाया जाएगा। तो यहाँ पे आपको शीघ्र दे रखा है इसमें, यह आपको बताना है कि इसकी जगह इसका आपको विलोम शब्द बताना है। आगे के जो तीन क्वेश्चन है इसमें आपको विलोम शब्द बताने हैं। बताइए क्या आएगा? शीघ्र का आपको बताना है विलोम क्या आएगा इसमें। शीघ्र का विलोम आएगा विलंब, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। यथार्थ मनुष्य वही है जो मानवीय मूल्यों का अनुसरण करे। यथार्थ मनुष्य वही है जो मानवीय मूल्यों का अनुसरण करे। यहाँ पे यथार्थ दे रखा है, यथार्थ का आपको बताना है कि विलोम क्या आएगा इसमें। यथार्थ का विलोम क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा यथार्थ का उल्टा पूछा आपसे तो इसमें आ जाएगा आदर्श, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। गृहस्थी के बंधन के कारण में कहीं आ जा नहीं सकता। बताइए इसमें क्या आएगा? गृहस्थी के बंधन के कारण में कहीं आ जा नहीं सकता। बंधन का आपको बताना है उल्टा क्या आएगा इसमें। बंधन का पर्यायवाची बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें आएगा विमोचन, ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि बीता हुआ समय क्या कहलाता है। वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना आपको, बीता हुआ समय क्या कहलाता है? तो बीता हुआ समय कहलाता है अतीत, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पार किया हुआ, पार किया हुआ वाक्य के लिए आपको एक शब्द बताना है कौन सा आएगा। पार किया हुआ वाक्य के लिए एक शब्द बताइए, चार ऑप्शन में से क्या आएगा? तो इसमें आएगा वितीर्ण, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जिसके आर पार देखा जा सके, जिसके आर पार देखा जा सके उसको क्या बोलते हैं बताइए। तो जिसके आर पार देखा जा सके पारदर्शी होता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या आपका बराबर वालों का मुकाबला, बराबर वालों का मुकाबला वाक्य के लिए आपको बताना है कि वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा। क्या आएगा इसमें? प्रतिद्वंद्व, ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्न में से किस का उच्चारण तालु से होता है बताइए। कौन से शब्द का यानी कौन से वर्ग का उच्चारण वो तालु से होता है, ये आपको बताना है चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा इसमें।
तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ई, श और च वर्ग। क्या होता है इनका? तालु से उच्चारण होता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वस्तु स्थान भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं बताइए। वस्तु स्थान भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें? क्या आएगा इसमें? संज्ञा कहते हैं उसको। ऑप्शन नंबर ए आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका? व्यक्ति स्थान या वस्तु विशेष का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं बताइए। व्यक्ति स्थान या वस्तु विशेष का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? तो इसमें आएगा आपका सही जवाब व्यक्तिवाचक संज्ञा, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताने की व्यंजन स षटकोण वाला है उसका उच्चारण स्थान बताना आपको क्या आएगा इसमें। श का उच्चारण स्थान बताइए क्या आएगा इसमें। तो श का उच्चारण स्थान आएगा वो मुर्दा आएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि क्रिया के होने का समय तथा उसकी पूर्णता और अपूर्णता का बोध किससे होता है बताइए। क्रिया के होने का समय तथा उसकी पूर्णता और अपूर्णता का बोध किससे होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें? क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी काल आएगा इसमें। क्या आएगा इसमें? काल। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि संबंधवाचक सर्वनाम बताइए कौन सा इनमें से। इन चारों में से आपको संबंधवाचक सर्वनाम बताना है कौन सा आएगा, कौन सा आएगा संबंधवाचक सर्वनाम। तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें जो। क्या आएगा? जो आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है सत्ताईस और अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आपको शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा है। शुद्ध वाक्य बताना है इन चारों में से कौन सा है। इनको जल्दी जल्दी आपको पढ़ लेना है, आपको पांच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? चारों ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की, कौन सा सही होगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा आपको घर छोड़कर कौन सी ऐसी बात नहीं करता, आपको छोड़कर कौन ऐसी बात नहीं करता। ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें, आप ऑप्शन नंबर सॉरी डी आएगा इसमें। क्या आएगा इसमें? आपको छोड़कर कोई ऐसी बात नहीं करता, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही शुद्ध वाक्य है ये। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में शुद्ध वाक्य कौन सा है। शुद्ध वाक्य छांटिए कौन सा आएगा चारों ऑप्शन में से, कौन सा आएगा इसमें शुद्ध वाक्य। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी, वह दंड के योग्य है। ऑप्शन नंबर सी आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि हिम्मत हारना इस पद का अर्थ क्या है बताइए। हिम्मत हारना इस पद का अर्थ बताना है आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से।
हिम्मत हारना इस पद का अर्थ बताना आपको, यानी मुहावरे का अर्थ बताना है क्या आएगा इसमें, तो हिम्मत हारना यानी आशा छोड़ देना, ऑप्शन नंबर ए आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, अक्ल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ बताइए। अक्ल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ बताना आपको क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से। अक्ल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ क्या आएगा चार ऑप्शन में से। अगर बात करें इसमें सही जवाब की तो इसमें आएगा आपका महामूर्ख होना। क्या आएगा इसमें? महामूर्ख होना, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, अब बताना आपको हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है, बताइए। हवा से बातें करना कौन से मुहावरे का अर्थ है ये आपको बताना है, यानी हवा से बातें करना मुहावरा ये आपका, इसका अर्थ बताना आपको। तो इसमें आएगा बहुत तेज दौड़ना, ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, अब आपको बताने की बगल में छोरा नगर में ढिंडोरा, लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको। बगल में छोरा नगर में ढिंडोरा लोकोक्ति का अर्थ बताइए, चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें। यह आपका एक हिंदी व्याकरण का ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है जो कि आपके rajasthan high court group D के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप रोजाना क्लासेस ज्वाइन करते हो तो रोजाना आपको क्या है, एक online practice set Rajasthan high court group D का वो आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। अब तक जितनी भी क्लासें हो चुकी है अगर आप उनको अच्छी तरीके से लगा लेते हो तो आपका आराम से क्या है पेपर क्लियर हो जाएगा। अगर आप सच्ची में नौकरी लगाना चाहते हो तो अब तक जितने स्टूडेंट पहले अब पुराने वाले स्टूडेंट है वो जुड़े हुए हैं, वो वास्तव में क्या उनकी तैयारी वो काबिल तारीफ है। वो अब तक क्या है क्लासेस डेली ज्वाइन करते हैं स्टार्टिंग से लेके अब तक। और बहुत से स्टूडेंट नए जुड़े हैं, उनसे भी ये रिक्वेस्ट है कि कृपया करके सभी क्लासेस ज्वाइन करो जितनी आपकी हो चुकी है। रोजाना कम से कम पाँच क्लासें लगाओगे तो भी आप क्या है आराम से दस या बीस दिन में आराम से क्या है सभी क्लासों को आराम से पार कर लोगे और अच्छी तरीके से आपकी तैयारी हो जाएगी। तो क्या आएगा इसमें, इसमें क्या आना चाहिए चार ऑप्शन में से, तो इसमें आएगा वस्तु के पास होने पर ही क्या है उसको चारों ओर ढूंढना, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, आपको इस लोकोक्ति का अर्थ बताना है क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा थोड़े दिन का सुख होना, ऑप्शन नंबर डी आएगा, बी आएगा सॉरी इसमें। नेक्स्ट क्या आपका, नौ सौ चूहे खाए बिलरी बैठी तब को, बताइए क्या आएगा इसमें। नौ सौ चूहे खाए बिलरी बिलारी बैठी तब को, इस लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको क्या आएगा इसमें। तो इसमें आएगा अनेक पाप करके धर्म की बात करने वाला व्यक्ति, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। नेक्स्ट क्या आपका, अब आपको बताना है कि इनमें से किस वाक्य में गलत क्रिया का प्रयोग हुआ, बताइए। इनमें से किस वाक्य में गलत क्रिया का प्रयोग हुआ आपको ये बताना, चार ऑप्शन में से क्या आएगा, क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका सही जवाब वो आएगा चार ऑप्शन में कौन सा? ऑप्शन नंबर सी, आप आम खा के देखो, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है कौन से में हुआ बताइए। सकर्मक क्रिया का प्रयोग कौन से वाक्य में हुआ है? चार ऑप्शन में से क्या आएगा? वह चम्मच से खाना खाता है, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द नहीं है, कौन सा नहीं है बताइए। निम्न में से एक विशेषण शब्द नहीं है, कौन सा नहीं है चार ऑप्शन में से? तो वो आएगा आपका वर्द, ऑप्शन नंबर बी वाला। नेक्स्ट क्या आपका? उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ कुशाग्र कौन सा विशेषण बताइए। उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ उस कुशाग्र है वो कौन सा विशेषण आपको ये बताना है। कौन सा आएगा इसमें? गुणवाचक आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि इनमें इनमें से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है बताइए। इनमें से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है, चार ऑप्शन में से बताइए। तो इसमें आएगा सोहन देर रात तक सोता है, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया कौन सी है बताइए। निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया कौन सी है, चारों ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें, कौन सा आएगा इसमें चारों ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, खाना आएगा इसमें। क्या आएगा इसमें? खाना, ऑप्शन नंबर बी। तो ये तो थे आपके हिंदी व्याकरण के चालीस क्वेश्चन जो कि आज आपको इस प्रैक्टिस सेट में करवाए हैं। अब आपको ये बताना है कि इन चालीस में से आपके कितने नंबर आए, आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी यानी क्लास है वो ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।